टॉप 20 नीज इस ब्राट टू यू बाई सिंबास सेंटर फोर स्खील डेवलप्मेंट नमश्कार स्वागत आपका इंडबी सिंद्यूस पर आज के टॉप 20 में मैं हूँ आपके साथ भाक्यश्री लोगसबाद चनाव के लिए बीजेपी ने पांच फिल लिस जारी कर दी है इसको लिखकर रामदास आटफली ने कहा है कि बीजेपी ने सभी शेत्रों के दोगों को टिकेट दिया है अर्विन केज्रिवा की गिरवतारी के खिलाब आपने आज प्रधान मंत्री आवास के खेराओ का एलान कर दिया है हालाकि दिल्ली पुलिस ने आमाग्मी पार्टी को किसी तरह की प्रोटिस की पर्मिशन नहीं दी है उत्रप्रदेश की चिनवारा लोगसबा सीट से कॉंग्रेस प्रत्याशी नकुलनाद आज नामांकन दाखिल करेंगे नकुलनाद पुर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ की उपस्तिति में अपना नामांकन दाखिल करेंगे उत्रप्रदेश में जेल में बंध मुक्तार अंसारी की तबियत खराब होगी है इसके बाद उसे जेल से बांगरा के मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती करया गया है नियॉक के एक सन्यादिश ने सुनवार को डोनाल ट्रम के अपरादिक मामले में 15 अपरिल के सुनवाई की तारिक तैगी है जिससे यह संभाना बढ़ गई है कि पुरवर राश्वपती को कम से कम एक फैसली का सामना करना पड़ेगा माहिम बीच पर डुबने की एक घटना में एक व्यक्ति की मौत हुई है तो अन्य को बचा लिया गया है और एक का इलाज हिंदुजा अस्पतार में क्या जा रहा है एक व्यक्ति अभी भी लाप पता है गाजा में तदका संगर्श विराम को लेकर प्रस्ताव पास हो क्या है इसके पाथ इसराइल के प्रधार मंत्री बेंजामीन नित न्याहु ने एक उच्छस्तर या प्रतिनिती मंडल की वाशिंग्टन ज्यात्रा रद्य कर दी है माराश में देविंटर प्रणवीस ने लोगसबा चनाओ को लेकर बड़ा दावा किया है उन्होंने कहा कि पहले चरण में पूर्वी विधर में होने वाले चनाओ में महायूती सभी स्रीट पर जीत हासिल करीगा बांडू मिलाके में पास साल की बच्च के अभरन मामले को पुलिस ने बारा घंडे के अंदर सुलच लिया है इसके साथ दी चार आरूपी महिला को गिरत तार्पी कर लिया है माराश्य में बीजेपी ने भंडारा गोंदिया से सुनेल मेंडे पर दोबारा भरोसा जताया है वही सोलापूर से पार्टी ने विदाएक राम सत्पुतिक को उमिदवार बनाया है शेहसेना यूबिटे सांसर संजर राउत ने बताया कि पार्टी मंगलबार को लोग सबा उमिदवारों की नामों की घोशना करीगी पिछले सब तहा कॉंग्रिस ने 12 उमिदवारों की घोशना की थी बारत में होले के तिवार के उपलक्ष में सुमवार को अवकाश्तार जिसकी चलते भात ये बासार लगातार तीन दीन बाद आज कारुपार की लेख खुले है घरेलू बासार की शुरुबाद गिरावट के साथ ही होती दिखाय दिरी है पंजाब किंग्स के खिलाब दिनेश कार्टिक ने 10 गिंदों पर 28 रनों की नौट आउट फारी खेल कर रॉयल चलेंजर्स बांगलोर को जिद दिला दी है कलकी की रिलेस को अब दो मैने से भी कम वक्त बचा है फिल्म को लिख कर बज़ बना हुआ है प्रबास दिपिका पादुकौन, अमिता बच्चन और दिशा पाटनी फिल्म में एहम डोल में है स्वाधन द्रवेर सावरकर और मढगाओ एक्सप्रेस की बॉक्स ओफिस द्रकर में कुनाल खेंबू निर्देशित मढगाओ एक्सप्रेस आगे नसरा रही है फिल्म ने होली के दिन यानि सुम्वार को भी रंदिव की फिल्म को कमाई की मामले में पीछे छोड़ दिया है हाला कि दोनों ही फिल्में चार दिन में दस करोट रुपे भी नहीं कमा पाई है नवाज दिन सिद्ध की और उनकी पतनी आरिया की शादी को 14 साल पूरे हो गए है और इस मौके पर आलिया ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर किया है हाला कि उसके बाद वो पूरी तरह फस गई है सोशल मीडिया यूजर्स ने उन्हें निशाने पर ले लिया है और ट्रोल करना शुरू कर दिया है साउस सिनेमा के फिल्म हरुमान ने सिनेमा घरों में जबरदस भौकाल काटा था इस फिल्म ने बॉक्स आफिस पर 300 करोड से ज़ादा की कमाई कर ली थी अब कुछ ऐसा ही जलवा OTT पर देख रहा है दो प्लाटफॉर्म के बाद अब ये फिल्म एक और OTT आप पर रिलिस होने जारी है जरिंग खान इस साल रमजान में रोजा रख रही है उनका एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो अजान की आवाज सुनते ही रोजा खुलने की बात कहती नजर आ रही है दल्य सरकार में मंत्रे सौरब भारतवाश ने कहा है कि हॉस्पिटल में मुफ्ट टेस्ट ना हो पाने से केजरिवाल परिशान है कई हॉस्पिटल और महला क्लिनिक में दवाई की कमी होने से केजरिवाल परिशान है दवाई की कमी को पूरा क्या जाएगा लोगों के मुफ टेस्ट होते रहेंगे ये थी आज की टॉट्वेंटी खबरे खबरों का सिलसिला योही चलता रहेगा आप देखते रहें इंबिसेन नियूज नमस्कार